स्वागत है आप सभी का फाइव मिनट कंसेप्ट के इस नए सीरीज़ में। ये है वीडियो नंबर 21। इस वीडियो में बात करने वाले हैं reactive power के बारे में। अगर आप इलेक्ट्रिकल के स्टूडेंट हैं तो ये टॉपिक आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आप पावर सिस्टम की बात करें या मशीन की बात करें या नेटवर्क की बात करें, भर भर के जो है आपको ये टर्म जो है देखने मिलेगा। और इंटरव्यू के नज़रिए से भी जो है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि काफ़ी सारे क्वेश्चन जो है यहाँ से फ्रेम की जाती है, जैसे कि reactive power क्या होता है, reactive power को कहाँ यूज़ में ली जाती है, डिफरेंट टाइप ऑफ power के बारे में हमें बताएं, और भी काफ़ी सारे क्वेश्चन जो है फ्रेम की जाती है। तो इस वीडियो में जो है हम लोग ये सारे सवालों का जवाब जो है जानने की कोशिश करेंगे और एक बहुत ही बढ़िया तरीके से जो है इस reactive power को समझने की कोशिश करेंगे। तो अगर आपको ये सारी बातें जानना है तो इस वीडियो को देखते रहिए, आपको कुछ नया तो क्या बहुत कुछ सीखने मिलने वाला है। इस reactive power के कई सारे नाम हैं। इसे जो है wattless power, V A R power, non useful power भी कहा जाता है। अब ऐसा नहीं है कि ये नॉन यूज़फुल power है, इसका कोई यूज़ नहीं होता है, ऐसी बात नहीं है, ये काफ़ी यूज़फुल power है। ऐसा कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा कि बिना reactive power के आप active power को बना ही नहीं सकते हैं। अब ये active reactive power क्या होता है? इलेक्ट्रिकल थ्योरी के हिसाब से power को तीन टाइप में क्लासीफाई किया गया है। एक को हमने कहा है active power, दूसरा हमारा reactive power और तीसरा जो है उसे हम apparent power कहते हैं। अब ये जो apparent power है ये कोई नई प्रकार की power नहीं होती है। इस active और reactive power के वेक्टर समेशन को ही हम apparent power कहते हैं। तो अब ये डिफरेंट टाइप के power की मदद से हम क्या करते हैं, हमारे घरों में जितने भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस है या इंडस्ट्रीज़ वगैरह में जितने भी इलेक्ट्रिकल बड़े बड़े मशीन्स होते हैं उनको हम चलाते हैं, तो इन सबको इलेक्ट्रिकल लोड कहा जाता है। अगर मैं लोड को क्लासीफाई करूँ, ये जो इलेक्ट्रिकल लोड है वो कितने प्रकार का होता है, तो आप इसको तीन प्रकार में क्लासीफाई कर सकते हैं। कुछ लोड को आप रेजिस्टिव लोड कहेंगे, कुछ लोड को जो है आप इंडक्टिव लोड कहेंगे, कुछ लोड को जो है आप कैपेसिटिव लोड कह सकते हैं। अब ये इंडक्टिव, रेजिस्टिव, कैपेसिटिव लोड क्या होते हैं, कुछ एग्जाम्पल मैं अगर आपको दूँ तो अगर मैं इनकैंडेसेंट लैम्प की बात करूँ या इलेक्ट्रिक हीटर की बात करूँ तो ऐसे लोड को जो है हम रेजिस्टिव लोड कहते हैं, जहाँ पे जो हमारी इलेक्ट्रिसिटी है वो डायरेक्टली हीट में कन्वर्ट हो रहा है। ऐसा कोई अगर डिवाइस है हमारे पास तो वो हमारा रेजिस्टिव डिवाइस होगा, रेजिस्टिव इन नेचर होगा। और कुछ ऐसे डिवाइस है, अगर हम मोटर की बात करें या ट्रांसफार्मर की बात कर रहे हैं तो ऐसी डिवाइस है जहाँ पे आपको वाइंडिंग देखने मिल रहा है, Inductor देखने मिल रहा है, तो वैसे लोड को हम इंडक्टिव लोड कहेंगे। और Capacitor जो है हमारा कैपेसिटिव इन नेचर होता है। तो ये जो reactive power है इसका कंसेप्ट तभी आता है जब हम एसी सर्किट के साथ डील कर रहे होते हैं। आपको डीसी सर्किट में किसी भी प्रकार का reactive power देखने नहीं मिलेगा, यानी कि जो आपका सप्लाई है वो अल्टरनेटिव इन नेचर होना चाहिए। उसके साथ साथ ये भी ज़रूरी है कि आपके सर्किट में इंडक्टिव लोड या तो कैपेसिटिव लोड कनेक्ट रहना चाहिए। अब ऐसा क्या हो जाता है, जब हम इंडक्टिव कैपेसिटिव लोड यूज़ में लेते हैं तो हमारा जो है आपको reactive power देखने मिलता है। होता ये है कि जब भी आप एसी सर्किट में इंडक्टिव या कैपेसिटिव लोड को कनेक्ट करते हैं तो हमारे वोल्टेज और करंट के बीच में फेज शिफ्ट हो जाता है।
अब ऐसा क्यों होता है? मैंने Inductor Capacitor के ऊपर दोनों के ऊपर एक सेपरेट वीडियो बनाया है, वहाँ पे मैंने आपको बताया था कि Inductor क्या है। Inductor जो है करंट के वैल्यू को चेंज होने नहीं देता, उसको अपोज करता है। और आप जानते हैं जो एसी होता है, अल्टरनेटिंग करंट होता है, वो हमेशा चेंज हो रहा होता है, अपनी डायरेक्शन को भी बदल रहा होता है और साथ ही साथ मैग्नीट्यूड भी उसका चेंज हो रहा होता है। तो Inductor भैया जो इंडक्टिव लोड है वो हमारे इस चेंज को अपोज करेगा तो उसको अपोज करता है, इसलिए हमारा जो करंट है वो पीछे रह जाता है, वोल्टेज हमारा जो है आगे हो जाता है। तो ऐसे आप याद रह सकते हैं। हम कहते हैं ना कि जब भी हम Inductor यूज़ में लेते हैं तो हमारा जो करंट है वो लैग करता है, वोल्टेज हमारा लीड करता है। तो ये लीड का मतलब होता है आगे और लैग का मतलब होता है पीछे। तो आपको समझ में आया? ये बहुत कंफ्यूजन होता है, बच्चे हमेशा भूल जाते हैं कि भैया ये लीड किस में करता है, लैग किस में करता है, आपको पता होना चाहिए। मैंने आपको पहले ही बताया कि जो Inductor है उसमें वो करंट को अपोज करता है, तो करंट को अपोज करेगा तो वो पीछे रह जाएगा, वोल्टेज हमारा आगे हो जाएगा। और Capacitor में मैंने क्या बताया था कि वो वोल्टेज के चेंज को अपोज करता है, तो वहाँ पे वोल्टेज पीछे रह जाएगा, हमारा करंट आगे हो जाएगा। तो जब भी हम ये दो एलिमेंट या दो ये दो लोड को हम अपने सर्किट में यूज़ में ले रहे होते हैं एसी सर्किट में, तो हमारे सिस्टम में जो वोल्टेज और करंट है उसके बीच में फेज शिफ्ट आ जाता है। और ये फेज शिफ्ट आने के वजह से आपको reactive power देखने मिलता है। अब कैसे reactive power देखने मिलता है ये समझिए। अब ये जो Inductor है या Capacitor है, इसकी एक प्रॉपर्टी होती है कि ये हमारे एनर्जी को स्टोर करके रखता है। Inductor जो है वो एनर्जी को मैग्नेटिक फील्ड के फॉर्म में स्टोर करता है और Capacitor जो है वो इलेक्ट्रिक फील्ड में स्टोर करके रखता है। और आपको जब भी ज़रूरत पड़ेगा ये एनर्जी जो है आपको वापस दे सकता है। तो देखिए, इस Inductor Capacitor को एनर्जी स्टोर करने के लिए जिस power की रिक्वायरमेंट होती है उसे हम reactive power कहते हैं, क्योंकि ये reactive power को ही स्टोर करके रखा जा सकता है। आप active power को स्टोर करके नहीं रख सकते हैं। Active power आपका यूज़ हो जाता है। आप active power को जो है आप अगर दे रहे हैं किसी भी लोड में तो वो कहीं ना कहीं जा करके लास्ट में जो है हीट के फॉर्म में डिसिपेट हो जाता है। इसीलिए आपने देखा होगा कि आपके घर में जितनी भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज है उसमें जो power रेटिंग दिया हुआ रहता है वो वैट में दिया हुआ रहता है। अब ये जो वैट है वो active power का हमारा यूनिट होता है। Reactive power का क्या यूनिट है? Reactive power का जो है वी ए आर यूनिट होता है। तो वी ए आर आपको किसी भी जो है डिवाइस में देखने नहीं मिलेगा रेटिंग। तो ये जो वी ए आर है, ये जो reactive power है, ये हमारे सिस्टम में ही होता है। कभी आपका लोड से जो है सोर्स की तरफ जाएगा, सोर्स से लोड की तरफ जाएगा, ये फ्लो होता रहता है। कभी हीट के फॉर्म में ये डिसिपेट नहीं होता है। इसीलिए कहीं ना कहीं इसको जो नॉन यूजफुल power कहा जाता है, शायद इसी वजह से कहा जाता है। बट ऐसा नहीं है कि इसका कोई यूज़ ही नहीं है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि अभी तक आपको समझ में आ गया होगा, जैसा कि मैंने आपको कहा था कि जहाँ भी आपको कॉइल देखने मिलेगा, वाइंडिंग देखने मिलेगा, उसे जो है reactive power का नीड होगा चलने के लिए। तो अगर आपको पता है ये बात कि जो हमारी Generator होती है उसको चलने के लिए, उसको पावर जनरेट करने के लिए हमारी फील्ड वाइंडिंग को एक्साइट करना होता है। अब ये फील्ड वाइंडिंग को एक्साइट करने के लिए आपको जो है reactive power देना पड़ेगा, यानी कि फ्लक्स अगर क्रिएट करना है तो आपको reactive power का नीड होगा, और अगर आप फ्लक्स क्रिएट नहीं करेंगे तो आप रोटर का वो जो टर्बाइन को रोटेट करवाएंगे उसका कोई मतलब नहीं होगा, कोई power आपका जनरेट नहीं होगा। यानी कि अगर आपको Generator की मदद से, अल्टरनेटर की मदद से अगर आपको active power चाहिए तो आपको reactive power उसको देना पड़ेगा। तो उम्मीद है आपको ये चीज़ें जो है क्लियर हो गई होगी। और एक, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि ये leading reactive power क्या होता है, lagging reactive power क्या होता है। इसको हम फेजर डायग्राम से आपको अच्छे से समझाते हैं।
तो इसको अच्छे से समझने के लिए हम यहाँ पे दो सर्किट को कंसिडर करते हैं। और यहाँ पे पहला सर्किट में देख लिया हमने क्या किया है, ये हमारा अल्टरनेटर है, अल्टरनेटर Generator वही जहाँ से हमारी बिजली हमारे घरों तक आती है, और इसको जो है हमने सीरीज में एक Inductor से कनेक्ट कर दिया है। और ये Inductor आपको मैंने बताया इसके बारे में कि इसका क्या नेचर होता है, ये एनर्जी को स्टोर करता है मैग्नेटिक फील्ड के फॉर्म में। किसी इंस्टेंट में मान लीजिए ये Generator की पोलैरिटी जो है ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, तो करंट जो है इस तरीके से फ्लो होगी। अब करंट जब इस तरीके से फ्लो होगी तो हमारा जो है यहाँ पे प्लस आएगा, माइनस इसके अक्रॉस जो है हमारा वी एल जो है वोल्टेज है, और यहाँ से जो है हमारा I L current flow हो रहा है। अगर आप इसका फेजर डायग्राम बनाएंगे, अगर आपको फेजर डायग्राम बनाने आता है तो बढ़िया बात है, अगर नहीं आता तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं, हम इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाएंगे। पर यहाँ पे आप समझ ले हम जो बताना चाहते हैं कि वी एल को अगर हम रेफरेंस पकड़ते हैं तो ये हमारा वी एल है, और मैंने आपको पहले ही बताया कि Inductor में करंट जो है लैग करता है, लैग यानी कि पीछे रह जाता है, तो 90 डिग्री लैग करेगा, तो इसको हमने जो है I L को बना दिया है। अब चूंकि यहाँ पे हमारा करंट लैग कर रहा है तो ये जो reactive power को एब्जॉर्ब करेगा, ये जो reactive power को स्टोर करेगा, उसे हम lagging reactive power कहेंगे। क्या कहेंगे? Lagging reactive power. और यहाँ पे दूसरे सर्किट में आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे हमने Capacitor को कनेक्ट किया है और यहाँ से जो है हमारा करंट जो है फ्लो हो रहा है। इसका अगर हम लोग रेफरेंस, अगर वीसी को हम रेफरेंस पकड़ लेते हैं तो यहाँ पे हमारा करंट क्या करने वाला है, यहाँ पे हमारा करंट जो है वो लीड करेगा, लीड करेगा। तो ये जो, ये जो Capacitor है, ये जो reactive power हमारा एब्जॉर्ब करेगा वो leading reactive power एब्जॉर्ब करेगा। अब देखिए lagging reactive power हमारा जो है Inductor एब्जॉर्ब करता है, लेता है, और हमारा Capacitor जो है वो leading reactive power जो है लेता है। अब देखिए इसको आप उल्टे तरीके से भी कह सकते हैं, क्योंकि हमने कहा कि ये जो Inductor है हमारा lagging reactive power को एब्जॉर्ब कर रहा है, स्टोर कर रहा है, तो ये हमारा Inductor leading reactive power को डिलीवर करेगा, यानी कि ये leading reactive power को देगा। Capacitor केस में क्या कह सकते हैं, Capacitor के केस में हमने कहा कि ये leading reactive power को एब्जॉर्ब कर रहा है, तो इसे ये कहा जा सकता है कि ये हमारा lagging reactive power को डिलीवर करेगा। ये सेम है जैसे कि हम अगर आपको कहें कि एक हमारा लोड है वो 15 वाट power को एब्जॉर्ब कर रहा है, तो आप उसको ऐसे भी कह सकते हैं कि ये माइनस फिफ्टीन वाट power को डिलीवर कर रहा है। तो ये सेम लॉजिक यहाँ भी अप्लाई होता है। यहाँ
तो इसीलिए आपने सुना होगा कि जो Capacitor है जो है यूज़ में ली जाती है जब भी हमें power factor को इम्प्रूव करना होता है। तो ये Capacitor करता क्या है, ये हमारा lagging reactive power को डिलीवर करता है। क्योंकि आपने जाना जब हम लोग हाईली इंडक्टिव लोड को यूज़ में ले रहे होते हैं तो वो हाईली इंडक्टिव लोड क्या कर रहा होता है, वो हमारा reactive power ले रहा होता है। कैसा reactive power ले रहा होता है, lagging reactive power ले रहा होता है। और चूंकि हमारा Capacitor वो डिलीवर कर रहा है lagging reactive power, तो हमारा जो है सप्लाई से लेने की इसको ज़रूरत नहीं है। अब सप्लाई से लेने की ज़रूरत नहीं है तो power factor हमारा ज़्यादा डाउन नहीं होता है। अगर हमारा Capacitor यूज़ में नहीं लेते हैं तो ये जो कम, ये जो reactive power वो ले रहा है वो कहाँ से लेगा, वो सप्लाई से लेगा, तो वहाँ पे उसका जो power factor है वो कम हो जाता है। तो आपको चीज़ें समझ में आई। यही चीज़ मैंने जो है power factor वाले वीडियो में भी थोड़ा डिटेल में बताया था। अगर आपको और भी बढ़िया से जानना है तो वो वीडियो जाकर के देख सकते हैं। Reactive power के कंसेप्ट में इतना ही मैंने कोशिश किया जितने अच्छे से हो सके मैंने आपको बताने की। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं, और अगर सीखने मिला हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं ऐसे किसी वीडियो में। Till then take care, bye bye.